नए संसद भवन का उद्घाटन राष्ट्रपति से करवाने की मांग वाली याचिका सुप्रीम कोर्ट ने ठुकरा दी है। कोर्ट ने कहा है कि इस तरह का आदेश देना उसका काम नहीं। सुनवाई के दौरान जजों ने यह भी कहा कि याचिकाकर्ता का कोई अधिकार इस मामले में अधिक प्रभावित नहीं हो रहा है। केंद्र की मोदी सरकार के नौ साल पूरे होने पर कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने शुक्रवार को निशाना साधा। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी असफलताओं की ज़िम्मेदारी नहीं लेते। राहुल गांधी ने नौ सवाल करते हुए लिखा, झूठे वादों और जनता की दुर्दशा पर भाजपा ने खड़ी की नौ साल की इमारत। महँगाई, नफरत और बेरोजगारी प्रधानमंत्री जी, इतनी अपनी इन नाकामियों की लीजिए ज़िम्मेदारी। उन्होंने इसे नाकामी के नौ साल बताया। केंद्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बीजेपी सरकार के नौ साल पूरे होने पर कांग्रेस ने नौ सवाल पूछे हैं। इन सवालों पर बीजेपी सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने जवाब दिया। उन्होंने कहा, कांग्रेस ने जो नौ सवाल पूछे हैं, लेकिन वो झूठ का पुलिंदा है। ये कांग्रेस की बेशर्मी की पराकाष्ठा है। केंद्र सरकार के अध्यादेश के खिलाफ दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल विपक्ष को एकजुट करने में लगे हैं। इसी को लेकर केजरीवाल ने शुक्रवार को बताया कि वो तेलंगाना के सीएम केसीआर से मिलेंगे। आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक केजरीवाल ने कहा, सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के खिलाफ लाए गए बीजेपी सरकार के असंवैधानिक और अलोकतांत्रिक अध्यादेश के खिलाफ समर्थन मांगने के लिए हैदराबाद में तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर से मुलाकात करेंगे। उमेश पाल हत्याकांड मामले में पुलिस ने शुक्रवार को कोर्ट में पहली चार्जशीट दायर की। पहली चार्जशीट में सिर्फ़ सदाकत खां को आरोपी बनाया गया है। कुछ दिन में पुलिस पूरक चार्जशीट दाखिल कर अन्य आरोपियों के खिलाफ भी आरोप पत्र दायर कर सकती है। हत्याकांड के मुख्य आरोपी असद अहमद सहित अतीक अहमद और खालिद अजीम उर्फ़ अशरफ की मौत हो चुकी है। आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन को सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें अंतरिम जमानत दे दी है। कोर्ट ने कहा कि आप नेता सत्येंद्र जैन को मेडिकल आधार पर शर्तों के साथ जमानत दी जाएगी। सत्येंद्र जैन को 10 जुलाई को कोर्ट में स्वास्थ्य रिपोर्ट कार्ड जमा करने के लिए कहा गया है। दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी की नया पासपोर्ट जारी करने के लिए एनओसी की मांग वाली याचिका आंशिक रूप से स्वीकार कर ली है। कोर्ट ने उन्हें तीन साल के लिए एनओसी दी है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने शुक्रवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक पत्र लिखकर कहा है कि दिल्ली में नौकरशाहों के तबादले पर केंद्र के हालिया अध्यादेश के कारण वह नीति आयोग की बैठक में शामिल नहीं हो पाएँगे। भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार द्वारा हाल में लाए गए अध्यादेश के ज़रिए नौकरशाही पर दिल्ली की निर्वाचित सरकार के नियंत्रण को वापस ले लिया गया है। सच्ची घटनाओं पर बेस्ड बताई जा रही Hindi film the diary of West Bengal का ट्रेलर रिलीज़ होते ही विवादों में आ गया है। फ़िल्म के डायरेक्टर को पश्चिम बंगाल पुलिस ने लीगल नोटिस भेजा है और उन्हें पूछताछ के लिए बुलाया गया है। ये फ़िल्म वेस्ट बंगाल के कट्टरपंथी संगठन रोहिंग्या मुस्लिमों पर बेस्ड बताई जा रही है। इंडियन प्रीमियर लीग का दूसरा सेमीफाइनल आज अहमदाबाद में गुजरात और मुंबई के बीच खेला जा रहा है। जीतने वाली टीम रविवार को चेन्नई से फाइनल में भिड़ेगी।